क्या भारत ने चीन को मात देकर नेपाल के एयरपोर्ट्स पर कब्जा कर लिया है? और क्या जर्मनी और स्पेन में भारत को पनडुब्बी बेचने की जंग छिड़ गई है? जानिए इस चौंकाने वाली खबर की पूरी कहानी। नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे उन इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल खबरों के बारे में जिनका भारत के लिए बहुत बड़ा महत्व है। नेपाल, चीन, जर्मनी, स्पेन और कई अन्य देशों से जुड़ी इन खबरों से पता चलता है कि भारत ने कितने महत्वपूर्ण कूटनीतिक कदम उठाए हैं। तो चलिए जानते हैं विस्तार से। बड़ी खबर यह है कि नेपाल, जो अब तक चीन के बीआरआई बिल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के जाल में फंसा हुआ था, अब भारत के साथ अपने दरवाजे खोल चुका है। नेपाल ने चीन के बनाए गए इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को अब भारत को सौंपने का फैसला किया है। यह भारत के लिए एक बड़ी रणनीतिक जीत है। नेपाली सूत्रों के अनुसार अदानी एंटरप्राइजेज नेपाल के तीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को संचालित करने जा रही है। इनमें से कुछ एयरपोर्ट्स ऐसे हैं जिन्हें बनाने के लिए चीन ने मोटा पैसा खर्च किया था। नेपाल के इस कदम से यह साफ हो गया है कि वह अब चीन का विरोध कर रहा है और भारत के साथ अपने संबंध मजबूत कर रहा है। नेपाल ने चीन के बीआरआई का विरोध करना शुरू कर दिया है। यह फैसला इटली और बांग्लादेश के बाद आया है, जिन्होंने भी चीन के साथ अपने संबंधों पर पुनर्विचार किया है। नेपाल के भारत के साथ जुड़ने से भारत की रणनीतिक स्थिति और भी मजबूत हो गई है। अब बात करते हैं जर्मनी और स्पेन के बीच छिड़ी जंग की। दोनों देश भारत को अपनी एडवांस और ताकतवर सबमरीन बेचने के लिए होड़ में लगे हैं। भारत अपनी नेवी पावर को बढ़ाने के लिए ऐसी पनडुब्बियां खरीद रहा है जो एयर इंडिपेंडेंस टेक्नोलॉजी एआईपी से लैस हों। स्पेन और जर्मनी दोनों ने भारत को अपनी एडवांस पनडुब्बियां ऑफर की है। इससे भारत को अपनी नेवी की ताकत को बढ़ाने का मौका मिलेगा। यह देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार भारत किस देश की पनडुब्बियों को खरीदता है। अब बात करते हैं कतर के साथ भारत के संबंधों की। पिछले कुछ महीनों में कतर के साथ भारत के रिश्तों में थोड़ी खटास आई थी, लेकिन अब वे बेहतर होने जा रहे हैं। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जी कतर पहुंच चुके हैं और उम्मीद है कि भारत कतर से 12 मिराज 2000 फाइटर जेट्स खरीद सकता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो भारत ने कई रणनीतिक कदम एक साथ उठाने शुरू कर दिए हैं। इससे देश की ताकत और भी बढ़ेगी और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की स्थिति और मजबूत होगी। तो दोस्तों, यह थी भारत की इंटरनेशनल खबरों की ताजा अपडेट। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय हिंद, जय भारत जरूर लिखें। धन्यवाद। क्या भारत ने चीन को मात देकर नेपाल के एयरपोर्ट्स पर कब्जा कर लिया है? और क्या जर्मनी और स्पेन में भारत को पनडुब्बी बेचने की जंग छिड़ गई है? जानिए इस चौंकाने वाली खबर की पूरी कहानी।